हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hero Destini के 2024 मॉडल के बारे में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फाइनली दोस्तों, हीरो ने अपनी destini 125 का नया 2024 मॉडल को लॉन्च कर दिया है, जिसमें दोस्तों कंपनी ने scooter के लुक्स के साथ जो है और भी काफ़ी सारे चेंजेस और अपडेट किए हैं। मैं आप लोगों को कंप्लीट डिटेल से जानकारी दूंगा। सबसे पहले दोस्तों अगर हम लोग लुक्स के बारे में बात करें तो लुक्स भी दोस्तों आप लोग देख सकते हैं जो कि पहले के मुकाबले अब देखने में ये जो स्कूटी है ये बहुत ज़्यादा बेहतरीन लग रही है। आप लोग बताइए कि आप लोगों को पुरानी मॉडल की लुक ज़्यादा पसंद है या फिर आप लोग को ये नई destini पसंद आ रही है। नीचे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर लिखेगा। Features के बारे में बात करो तो features भी दोस्तों अब आप लोग को इस scooter पे जो है पहले मुकाबले काफ़ी ज़्यादा ही देखने को मिलेगा। जैसे एक दोस्तों फ्रंट पे अब आप लोग को प्रोजेक्टर एलईडी हेडलाइन का सेटअप देखने को मिलेगा। साथ ही साथ इसमें आप लोगों को एलईडी का डीआरएल भी दिया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों इस scooter पर जो है आप लोगों को फुल्ली डिजिटल मीटर कंट्रोल दिया जाएगा, जिसमें दोस्तों आप लोगों को ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ जो है टर्न बाय टर्न नेविगेशन देखने को मिलेगा, जो कि पहले आप लोगों को नहीं मिलता था, लेकिन अब आप लोगों को फाइनली इस नई मॉडल पे दिया जा रहा है। इसके अलावा दोस्तों इसमें जहां आप लोगों को यूएसबी चार्जिंग पॉइंट दिया जा रहा है, जिससे दोस्तों आप लोग अपने फ़ोन वगैरह को चार्ज कर पाएंगे और सेफ्टी वाइज दोस्तों साइड स्टैंड इंजन का टॉप सेंसर तो मिलता ही है। इसके अलावा दोस्तों इसमें आप लोग को सीबीएस यानी कि कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम और साथ ही साथ में आप लोगों को डिस्क ब्रेक का भी ऑप्शन दिया जा रहा है, जो कि फ्रंट का जो डिस्कॉस साइज है ये लगभग आप लोगों को 119 mm का देखने को मिलता है। बाकी दोस्तों इस पे आप लोग को I three S technology वगैरह तो मिलता ही है। इसके अलावा दोस्तों अगर मैं आप लोग को यहाँ पर जो है फ्यूल टैंक कैपेसिटी के बारे में बताऊं तो लगभग जो है 5.3 लीटर के आसपास में आप लोग को देखने को मिलेंगे। बाकी इसकी जो बूट स्पेस है दोस्तों यानी कि अंडर सीट स्टोरेज जो है ये लगभग आप लोग को 19 लीटर के आसपास में देखने को मिलने वाली है। टायर साइज के बारे में बताओ तो फ्रंट पे दोस्तों आप लोग को 19 बाय 19 सेक्शन का दिया गया है और रेयर पे दोस्तों आप लोग को सौ बाय अस्सी सेक्शन का देखने को मिलता है, जो कि फ्रंट और रेयर दोनों ही जगह पे दोस्तों आप लोग को 12 इंच के अलाव व्हील देखने को मिलते हैं। बाकी दोस्तों यहाँ पे मैं आप लोग को बता दूं कि इस scooter पे फ्रंट पे आप लोग को टेलीस्कोपिक का सस्पेंशन दिया गया है और रेयर पे दोस्तों आप लोग को स्प्रिंग टाइप में जो है सस्पेंशन देखने को मिलती है। बात करी जाए दोस्तों अगर इंजन के बारे में तो इंजन दोस्तों हालांकि पहले की तरह ही रखा गया है। इंजन में यहाँ पर कोई भी बदलाव नहीं किया गया है, जो कि पहले दोस्तों 124.6 cc का इंजन है, जिसमें दोस्तों लगभग आप लोग को 9 bhp के आसपास में पावर और 10.4 Nm तक का Torque देखने को मिलता है।
जो कि ये जो scooter है दोस्तों, ये सेल्फ स्टार्ट के साथ किक स्टार्ट के साथ भी आती है। Mileage के बारे में बात करी जाए तो लगभग दोस्तों आप लोग को उनसठ kmpl के आसपास में देखने को मिल सकती है, ऐसा हीरो कंपनी क्लेम कर रही है। बाकी दोस्तों इस scooter को लॉन्च तो कर दिया गया है, लेकिन दोस्तों हीरो कंपनी ने अभी इस scooter का जो है प्राइसिंग रिवील नहीं किया है। तो अब आप लोग बताइए कि आपके हिसाब से अब इस scooter की जो प्राइसिंग है वो क्या कुछ रहनी चाहिए। नीचे कमेंट बॉक्स पे अपना ओपिनियन ज़रूर लिखेगा। तो इस वीडियो में दोस्तों फ़िलहाल इतना है। Thank you for watching. अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।